janmashtami आने वाली है और अगर आप भी सोच रहे हो कि घर में थोड़ा सा krishna का मैजिक भर दिया जाए तो आप बिल्कुल सही जगह पे आए हो। आज हम बनाने वाले हैं दो ऐसे diy जो देखते ही आप भी कहेंगे वाह। चलो फिर बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं अपना diy show. सबसे पहले एक प्लास्टिक की बोतल उठाओ। हाँ हाँ वही जो तुमने दस मिनट पहले जूस पी के खाली करी थी, और अगर नहीं करी है तो कोई बात नहीं, अब कर लेना। साथ ही साथ एक पेन और एक वायर ले लो। अब बोतल का लेवल निकाल दो और उसको अच्छी तरह से धो लो और साइड में रख दो। और अब पेन उठाओ और पेन का कैप निकाल दो। हमको सिर्फ पेन का ये वाला पार्ट चाहिए जिसमें कि हम पेन में से एक साइड से कुछ इंसर्ट करें तो दूसरी तरफ से निकल जाए। अब बोतल की इस कैप पर पेन के साइज को मार्क कर लो और सोल्डरिंग आयरन से कैप में होल कर लो। अगर सोल्डरिंग आयरन ना हो तो पेचकस को गर्म करके भी होल किया जा सकता है। इसके बाद पेन को इस होल में इंसर्ट कर दो जैसे कि वो अपने घर लौट आया हो। और फिर ग्लू गन से इसको दोनों साइड से अच्छी तरह से चिपका दो ताकि कोई भी सीक्रेट बाहर ना निकल पाए। अब आती है वायर की बारी। वायर को प्लास से अच्छी तरह से सीधा कर लो, जैसे हम पीटी क्लास में सीधा खड़े होते थे ना स्कूल में, वैसे ही, पर ध्यान से कहीं मेरी तरह हाथ में चोट मत लगा लेना। अब मैंने वायर यहाँ पे डबल ली है, आप सिंगल भी ले सकते हो। और फिर वायर को आगे से फोल्ड कर दो जैसे कि वो योगा कर रही हो। इसके बाद इसको पेन में इस तरह से इंसर्ट कर देना है और वायर इतनी लंबी रखना कि वो नीचे बोतल की कैप तक पहुंच जाए। फिर ग्लूगन से इसको भी फिक्स कर देंगे। अब इस बोतल की कैप को बोतल में फिक्स कर दो। इसके बाद ये जो हमारा मेन स्ट्रक्चर था ये तो तैयार हो गया। अब आती है फॉइल की बारी जो अपना कमाल दिखाएगी। ये वाला प्रोसेस थोड़ा फैंसी होने वाला है। ये जो आपने क्रिएशन तैयार किया है इसको हम फॉइल पेपर से इस तरह से रैप करेंगे जिसमें कि हमने जो डिजायर्ड शेप हमें चाहिए वो थोड़ी सी हाईलाइट हो, मतलब हमारी अस्सी परसेंट शेप जो है वो इस फॉइल पेपर से आ जाए। और जब तक अस्सी परसेंट शेप आए ना तब तक इस फॉइल पेपर को लपेटते जाओ लपेटते जाओ। बस यहीं पर तो टैलेंट दिखाने की जरूरत है हमको। जितनी ज्यादा अच्छी शेप हम फॉइल पेपर से बना लेंगे उतनी ही हमें आगे का प्रोसेस जो है वो इजी हो जाएगा। तो ये लीजिए, ये रेडी है। तो अब देते हैं हम पुट्टी को चांस अपना कमाल दिखाने का। तो इसके लिए हमने पुट्टी में फेविकोल और पानी मिक्स किया है और एक डो बना लिया है। तो डो को इस तरह से गूंथना कि वो मक्खन जैसा सॉफ्ट हो जाए। तो इसको अच्छे से हाथों से गूंथना है, समझो ये तुम्हारा स्ट्रेस बॉल हो। और जब डो रेडी हो जाए तो इसको अच्छे से किसी गीले कपड़े में ढक के रखना है एयर टाइट जार में, और जितना यूज हो बस उतना ही निकालना है। अब हम अपने मास्टरपीस को इस डो से कवर करेंगे। तो इसको थोड़े थोड़े पोर्शन में लेके बेलना है और इसके ऊपर इस तरह से लपेटते जाना है।
और इसको थोड़े थोड़े पोर्शन में स्टार्ट करना, आप एक साथ पूरे को लपेटने की कोशिश मत करना। लेयर बाय लेयर इसको कवर करना है और जो जॉइंट्स हैं उनको हल्की सी गीली उंगली से स्मूथ कर देना। तो बेसिकली ये हम peacock नेक बना रहे हैं। और हाँ, इसको कवर करते टाइम ये ध्यान रखना कि इसके ऊपर जो पेन का होल है उसको मत कवर कर देना, क्योंकि उसकी हमें बाद में जरूरत पड़ेगी। एक पूरी लेयर हो जाने के बाद इसको सूखने देना और नीचे की साइड में फिर दूसरी लेयर लगाएंगे हम, सो that इसका बेस जो है वो मजबूत रहे और ये अच्छे से स्टैंड कर पाए। तो अब पुट्टी से ही आंखों के लिए जगह बना ली है मैंने और ये आईज मैंने अमेज़न से परचेज करी थी, इनको मैं इसके ऊपर फिक्स कर रही हूँ। अगर आपके पास ना हो तो आप पुट्टी से ही आंखें भी बना सकते हो। और अब इसको एक दिन का रेस्ट दे दो सूखने के लिए। तो जब ये सूख जाए तो सैंड पेपर लो और उसको रब करो जब तक कि ये सिल्क जैसा स्मूथ ना हो जाए। और अब आता है मजेदार स्टेप, कलरिंग। मैं ये वाली दो शेड्स का चॉक पेंट मिक्स कर रही हूँ peacock वाइब्स के लिए और पूरे पीस को कलर कर रही हूँ बस इसी एक कलर से। फिर आईज और बीक को हम गोल्डन पेंट से हाईलाइट करेंगे, then pen वाले होल को भी हम गोल्डन कलर से ही हाईलाइट कर देंगे। तो diy अगर आपको पसंद आ रहा है तो मुझे कमेंट करके जरूर से बताना, और अगर नहीं भी आ रहा है तब भी जरूर बताना, और ये भी बताना कि क्यों नहीं आया। तो चलिए फिर हमारा कलरिंग पार्ट कंप्लीट हो गया। अब हम एक कोट इस पे वार्निश अप्लाई कर देंगे और लो, ये हमारा diy peacock नेक तैयार है janmashtami पे शाइन करने के लिए। Get ready to show it off. तो सेकंड diy के लिए कुछ इस तरह के कार्डबोर्ड ढूंढ लो। मैंने तो ये टी बैग के बॉक्स में से चुराए हैं, आपके पास ना हो तो पुरानी नोटबुक का गत्ता ही ले लो। और अब पेपर पे इस तरह की शेप कट करो, वो भी दो अलग अलग साइज में, और इनको कार्डबोर्ड के पीसेस पे ड्रॉ करके कट कर लो। तो मैंने तो ये खूब सारे कट कर लिए हैं, ये आपको आगे चल के पता चलेगा कि ये किस काम आएंगे। शेप में आप थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हो अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग। मैंने ये शेप क्यों चूज करी थी इसका भी एक रीजन था जो मैं आपको आगे बताती हूँ। तो ये लीजिए हमारी शेप्स तैयार हैं। अब दिखाते हैं पुट्टी का मैजिक। तो पुट्टी में पानी और फेविकॉल मिक्स करके इस कंसिस्टेंसी में एक घोल बना लीजिए और इनको अब हम इन कटआउट्स के ऊपर इस तरह से ब्रश की हेल्प से अप्लाई करेंगे। और ये हम इसलिए कर रहे हैं ताकि ये कटआउट्स जो है वो स्ट्रॉन्ग रहें।
तो ये जो कटआउट्स हैं ये मैंने किसी और diy के लिए बनाए थे, बट वो diy मुझे अच्छा नहीं लगा तो फिर मैंने इनको यहाँ पे यूज कर लिया, इसलिए मैंने ये ये वाली शेप यूज करी थी। आप अपने अकॉर्डिंग शेप चूज कर सकते हो। तो इसी वजह से मैंने इन पे पहले दूसरा कलर किया था और बाद में मैंने इन पे ग्रीन और ब्लू कलर किया जो कि मेटेलिक कलर है, और मैंने इस वाले diy पे सारे पे ही मेटेलिक कलर यूज किए हैं। तो इन कटआउट्स पे ग्रीन और ब्लू कलर करने के बाद मैंने इनके बीच में ये ऑरेंज कलर से थोड़ा सा कलर कर दिया है। अब ब्लू वाले पे ग्रीन से और ग्रीन वाले पे ब्लू से मैंने लाइंस लगा दी हैं सो that peacock feather की लुक आए। अब एक कार्डबोर्ड उठाओ और उस पे एक सर्कल ड्रॉ करो, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम पिज्जा का साइज चूज करते हैं ना। फिर उस पे एक छोटा सा सर्कल बनाओ, जैसे बड़े वाले साइज को चूज करने के बाद प्राइस देखते हैं फिर सोचते हैं छोटा ही खा लेते हैं। तो छोटा सर्कल जो है वो बड़े वाले के ऊपर ड्रॉ करना है और फिर इसको कट कर लेना है। तो इस तरह के हमको दो सर्कल चाहिए, तो ये मैंने दो कट कर लिए और अब इसको एक के ऊपर दूसरे को पेस्ट कर देंगे सो that हमारे सर्कल का बेस जो है वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग रहे, इतना स्ट्रॉन्ग कि the great खली भी ना हिला पाए। अब मास्किंग टेप उठाओ और इसके एजेस को कवर कर दो, क्योंकि हम परफेक्शनिस्ट हैं ना। अगर मास्किंग टेप ना हो तो आप न्यूज़पेपर के छोटे छोटे पीसेस से भी इसको कवर कर सकते हो या फिर टिश्यू पेपर से भी कवर कर सकते हो। ये बिल्कुल आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरह से इसको कवर करना चाहते हो। मैंने थोड़ा इजी वाला ऑप्शन चूज किया था। अब सर्कल के बीच वाला पार्ट जो हमारा बच गया था उसके ऊपर हम peacock ड्रॉ कर लेंगे, क्योंकि हमें कोई भी चीज वेस्ट नहीं जाने देनी है। ड्रॉ करने के बाद इसको कट कर लेंगे और अब आती है कलरिंग की बारी। तो ये जो सर्कल हमने कट किया था इसको हम बिल्कुल रेड कलर कर लेंगे, जैसे कि हम गुस्से में लाल हो जाते हैं। और peacock को कलर करने के लिए मैंने ब्लू में थोड़ा सा पर्पल मिक्स किया था और ये वाला शेड जो है वो इसके ऊपर अप्लाई कर दिया। इसके फीदर वाले पार्ट को मैंने थोड़ा थोड़ा ग्रीन से हाईलाइट कर दिया। Then हम सर्कल लेंगे और इसके बैक साइड में हम ये स्क्वायर स्टिक्स पेस्ट करेंगे सो that ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग रहे, इसको बेस मिल जाए एक स्ट्रॉन्ग सा, ताकि इसके ऊपर हम जो भी चीज पेस्ट करें वो अच्छे से पेस्ट भी हो जाए। इन स्क्वायर स्टिक्स को मैंने ब्लैक कलर से कलर कर दिया है और अब आती है सारी चीजों को असेंबल करने की बारी। तो अब सर्कल के ऊपर हम ये peacock को जो हमने बनाया है इसको पेस्ट कर देंगे। तो देखो धीरे धीरे हमारे peacock का एटीट्यूड लेवल बढ़ता जा रहा है। और अब हम इन फीदर्स को वन बाय वन peacock की बैक साइड से होकर सर्कल के ऊपर की तरफ पेस्ट करते जाएंगे। तो देखो जैसे जैसे ये फीदर पेस्ट होते जा रहे हैं हमारे diy की शो बढ़ती जा रही है।
और ये लीजिए हमारे सारे फीदर पेस्ट हो गए। इसके बाद गोल्डन कलर से इसकी आईज बना देनी है और इसकी बीक को भी गोल्डन ही कर दिया है। पर अभी ये diy सूना सूना सा लग रहा है, तो चलिए अब इसको बीड्स और राइनस्टोन चेन वगैरह से डेकोरेट करते हैं। तो सारे peacock की साइड को हम राइनस्टोन से डेकोरेट करेंगे और peacock के फीदर्स पे हम मिरर्स पेस्ट कर देंगे। आपके पास जो जो मटेरियल हो आप वो पेस्ट कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि मिरर्स ही लगाने, आपके पास बीड्स हैं आप वो भी लगा सकते हो, मिरर्स लगा सकते हो, राइनस्टोन चेन्स लगा सकते हो, लेस लगा सकते हो, जो आपका मन करे। तो मैंने कोशिश करी है कि जहां जहां मुझे खाली लग रहा था मैंने सब पे कुछ ना कुछ लगा दिया है जो मेरे पास अवेलेबल था। सर्कल की साइड पे भी मैंने कुछ मिरर्स पेस्ट कर दिए। और अब मैंने ये तीन आई पिन ली हैं और इसमें कुछ बीड्स इंसर्ट किए हैं और peacock का क्राउन बना दिया और इसको ग्लूगन से मैंने पेस्ट कर दिया। और इसको हैंग करने के लिए मैंने बैक साइड में एक रोप का लूप बना के पेस्ट कर दिया। और janmashtami का ultimate peacock wall hanging ready है। अब इसको अपने घर में लगाओ और देखो कैसे सब आते ही तुम्हारे क्रिएशन को देख के वाह वाह करते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में janmashtami के एक और diy के साथ। Till then take care and bye bye.